Hello friends, मैं हूं शशि और अपने यूट्यूब चैनल daawatedost में आप सबका स्वागत करती हूं। सर्दियों का सीज़न आते ही जो है हर घर में सर्दी जुकाम, गले में दर्द की जो है शिकायत आने लगती है। तो सर्दी जुकाम हो गया हो या होने वाला हो या उससे पहले ही अगर हम अपना ख्याल, अपने परिवार का ख्याल जो है Kitchen की चीज़ों से ही जो है काढ़ा बना के जो हम अपना ख्याल रख सकते हैं, जो आज से नहीं बहुत पहले से जो है ये ट्रेंड आया हुआ है। हम सब ने जो है दादी नानी के जो है, है या माँ के जो है दिए हुए नुस्खे जो है आजमाते हैं। तो सिर्फ Kitchen के सिर्फ दो चीज़ों से जो है ये काढ़ा हम फटाफट कैसे बना लेंगे और अपनी immunity कैसे बूस्ट रख सकते हैं, कैसे अपना ख्याल रख सकते हैं। तो यहाँ पे जो है तुलसी पत्ते आठ से दस मैंने काली मिर्च ले रखे हैं, आठ से दस जो है तुलसी पत्ते ले रखे हैं। तुलसी पत्ते में अपना खुद का ही बहुत सारे औषधीय तत्व होते हैं, बहुत सारे जो है immunity को बूस्ट करता है और खाली पेट भी अगर सुबह आप लेके खाते हैं तो भी ये बहुत फ़ायदा पहुंचाता है। तो सर्दी जुकाम अगर हो गया है या गले में दर्द है तो भी आप जो है अपने काढ़ा से बना के जो है राहत पहुंचा सकते हैं और अपने परिवार का जो है ख्याल रख सकते हैं। तो इसको किस तरह से बनाना है वो मैं आपको दिखाना चाहूँगी। तो यहाँ पे जो है एक पैन ले रखा है और पैन के अंदर जो है हम दो कप जो है पानी डालेंगे। और सर्दियों जैसे ही सीज़न आता है बहुत सारे अपने साथ जो है प्रॉब्लम लेके आती है। तो अगर नहीं ठीक होता है तो हम तो मेडिसिन का यूज़ करते ही हैं, लेकिन उससे पहले जो है बहुत हद तक जो है, काफ़ी हद तक जो है हमें आराम पहुंचा देता है ये घर के जो है नुस्खे जो होते हैं। तो यहाँ पे जो है जो काली मिर्च है, काली मिर्च को हमें इस तरह से कूटना है कि बिल्कुल दरदरा, मतलब बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना, बस थोड़ा सा हल्का सा दरदरा ही करना है। और यहाँ पे जो है तुलसी के पत्तों को तोड़ के जो है उसके अंदर जो है हम डाल देंगे ताकि उसके जितने फ्लेवर्स, उसके जितने गुण हैं सारे जो है पानी के अंदर आ जाए। और इसे जो है अभी हमें ढक के करीब जो है दस से बारह मिनट जो है इसे पकाना है बिल्कुल मीडियम लो फ्लेम पे। और बीच-बीच में जो है हम इसे थोड़ा सा चला भी लिया करेंगे। तो ये, ये जो काढ़ा बन रहा है, सिर्फ दो, काढ़ा बहुत तरीके से बनाया जाता है, बहुत सारी चीज़ें यूज़ करके बनाया जाता है, लेकिन ये सिंपल तरीके से मैंने बताया है, ये काफ़ी फ़ायदा पहुंचाता है, काफ़ी आरामदायक है और बनाना भी इजी है। और Kitchen, I think ये Kitchen के हर किसी, हर किसी के पास जो है ये दो चीज़ जो है मौजूद होगा, तो आप जो है आसानी से बना सकते हैं। और पाँच से सात मिनट इसे बॉईल करने के बाद हमें ढक के छोड़ देना है। थोड़ा ठंडा होते ही जो इसे कप में ठंडा जो है इसे छान लेना और इसके बाद से जो है आप इसका सेवन कर सकते हैं। अगर सर्दी जुकाम है तो आप इसे दो, दिन में दो से तीन बार ले सकते हैं। और इसे ख्याल बस इतना रखना है कि इसे फ्रेश ही बनाना है और फ्रेश ही जो है आपको इसे यूज़ करना है, पीना है। तो I hope कि आपको ये वीडियो जो है आपके लिए लाभदायक होगा। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching, stay safe, stay happy.